हेलो एर्यवन इन दिस वीडियो आज जो हम वीडियो जो देख रहे हैं इसमें आप कुछ क्वेश्चन जो है UPSC और MPPSC के लेबल का जो कि आप बोर्ड पे लिखा हूँ देख रहे हूँ तो आज हमें एक छोटी सी स्ट्रेजी है जिसको हम बोलते हैं डारेक्ट और इन डार जिसमें हम बात करते हैं किकुछ कैशन डारेक्ट ली रहते हैं और कुछ कैशन जो इन डारेक्ट ली रहते हैं पर जो मेइन चीज हम इसวीडियो सरीज पर देखने typically г had a就 principle है जो कि basically है science and technology विज्ञान और जो प्रद्योगी की वाला जो section है वो सबसे important section है और generally हम क्या करते हैं कि इसको skip करके चले जाते हैं और कभी न कभी जो UPSC point of के जो question है या MPPSC के point of question आते हैं वो कभी न कभी कुछ question जरूर ऐसे होते हैं जो मतलब हमको या जो भी student या जो भी aspirant ज कर बाता हैं तो हम जो है इस पूरे वीडियो जो series है जो मैं इसको पूरे तरीके से एक in-depth cover कराते हुए चलूंगा और यह जो series मैं बनाऊंगा उसको basic form में यह कुछ 9 chapter है जो अभी आपके screen के सामने display होगा तो यह जो 9 chapter आप देख रहे हों basic form में यही वो 9 chapter है जो science and technology जिसकी हम बात करते हैं जो UPSC और MPPSC के point of view से सबसे important chapters हैं और सबसे जादा question भी इसी से पूछे जाते हैं तो मैं Sivam Singh आपको यह पूरा science and tech जो सबसे पहला part होगा हमारा और उसके बाद हम एक academic science जो होता है जिसमें basically देखते हैं physics, chemistry और बायो English medium as well as Hindi medium के साथ-साथ मैं cover कराते हुए चलूंगा I have an experience of almost four and a half years, I was an assistant professor for fluid mechanics in an engineering college तो experience के अगर हम बात करें तो मेरे पास काफी अच्छा experience है और मुझे इस non-tech background में सबसे जादा science और science and technology का जो subject है वो सबसे जादा पसंदा है इसलिए मैं जो है आपने tech background से वापस non-tech background में आया Moving on, हम जो बात करने वाले आज की direct और indirect part होता क्या है तो देखिए question जो है सबसे important चीज़ यह है कि यह आप दो question देख रहे हैं जिसमें एक UPSC 2019 का है और एक question है MPPSC 2018 का दोनों question मैंने सिफ और स्वे science on tech के portion से ही उठाए क्योंगि मैंने इसमें simple science को नहीं दिया है क्योंकि basic form में आपने कई बार ये पंड लिया होगा तो important चीज़ है कि what is India's plan to have its own space station and how will it benefit our space programs हिंदी में भी आपके सामने लिखा है दूसरा question है कि विदी विज्यान क्या है और इस छेत्र में keto की भूमी का समझा है What is forensic science? Explain the role of insects in this field अब important part है कि आपको कुछ दिख रहा होगा कि मैं यह first question में यहां से यहां से लेकर mark किया है और दूसरा है कि यहां से यह पार्ट जो है वो mark किया है MPTSC में तो अगर आप देखो तो यह पहला जो part है what is forensic science तो यह general science and technology का जो conceptual chapter है जो मैं आपको शुरुआत में नौ chapter का एक photo दिखाया था उसमें से ही आता है और यहां पे भी अगर आप करें what is India's plan to have its own space station यह भी उन ही नौ chapters में आते हैं पर इसके बाद का जो part है जो की basic form में अगर हम बोले तो यह पूरे तरीके से indirect है इंडारेक्ट का मतलब है यहां पे आहम इंग्लिस के direct और indirect speech की बात नहीं कर रहे हम स्रिफ और स्रिफ बात कर रहे हैं कि indirect part question का कौन सा होता है तो यह वो part है जो basically स्रिफ आपके hard work और आपके knowledge पे ही depend करता है क्योंकि यह जो part है na India's plan to have its own space station और यह जो part है what is forensic science यह लगभग सारे aspirants जो है वो लिखते हैं लगभग क्योंकि यह approximately सब को पता रहता है लेकिन इसके बात का जो part है जो की change होता है जो fluctuate करता है जो depend करता aspirants है aspirants तक की कौन कैसा लिख रहा है और यही mains में सबसे ज़्यादा matter करता है तो यह जो part है यह हम कैसे cover करेंगे direct के साथ साथ indirect part को भी कैसे cover करेंगे तो यह एक सबसे बड़ा जो है वो problem बन जाता है तो मैं जो यह series बना रहा हूं स्रिफ इसलिए नहीं कि I am the best teacher or I will be the most motivational teacher ऐसा कुछ नहीं है आप यह जो है कई जगा पर मैंने research किया कही जगा मैंने research किया कही जगा मैंने देखा कि science and take कि किसी भी channel पे पूरे तरीके से सारे के सारे वीडियो एक line through में नहीं है कि मतलब कही न कही कुछ part मिसीं है कही न कहीं कुछ part मिसीं है कि कहीं orbit पढ़ा रहे है तो फिर GTO नहीं है उसमें, कहीं LEO है, तो फिर GSO नहीं है उसमें, कहीं पर अगर हम बात कर रहे हैं, Polar और Geosational नहीं मतलब धूवी और भूस्थिर, तो फिर कहीं न कहीं हम कुछ synchronous word और ये सारी चीज़ें, जितने भी Science and Techs related जो ही चीज़े हैं, वो हम इस वीडियो लेक्शर में कवर करेंगें, तो पहले जो वीडियो लेक्शर होगा, जो कि हम आने वाले वीडियो में कवर करना चालू करेंगे, पहला वीडियो लेक्शर जो होगा, वो हमारा Science and Techs से सुरू होगा, जिसका फर्स चैप्टर होगा, Basics of Science and Technology, जिसमें बेसिक्स में सिर्फ हम उन चैप्टर को देखेंगे, जो सबसे ज़्यादा highlighted हैं, जैसे कि आपने एक क्वेश्चन का नाम सुना हूँ, जो सबसे ज़्यादा पढ़ाया जाता है Science and Technology में, जिसका नाम है DNA Fingerprinting, तो हम ये जो चैप्टर हैं, इनी सब चैप्टर से सुरुवात करेंगे, और ये जो 9 चैप्टर मैंने आपको सुरुवात में दिखाये थे, ये पूरे के पूरे जो हैं, वो एक एक करके हम कवर करते चलेंगे, तो होग करता हूँ कि आपको मेरी बाजर समझ में आई होंगी, लेकिन most important है कि जब भी आप ये वीडियो देखें तो सबसे important है कि आपके पास एक pen और copy होना चाहिए, क्योंकि online होके like करना, subscribe करना is not very much important, सबसे ज़रूरी है कि आप discipline के साथ इसको पढ़े, मैं कोसिस करूँगा कि वीडियो लेक्षर ज़्यादा लंबा ना हो, छोटा से छोटा रखूं पर knowledge ज़्यादा से ज़्यादा देने के कोसिस करो, तो उसके लिए आप important है कि daily 15-20 minutes आप जो भी वीडियो आपके सामने आते हैं सबस्क्राइब करने के बाद आप उनको daily देखें और copy में notes बना कर तेयार करें, क्योंकि इस corona world के pandemic situation में आपको याद रखना है कि अब जो है वो कई जगा पे education sector अब online आ रहा है, तो आपको online में भी जैसे आप offline class में तोड़ा discipline दिखाते हो, वैसे online में भी आपको discipline दिखाना पड़ेगा, तो हम मिलेंगे फिर next video lecture में इसी strategy के साथ कि हमें की chapter को पूरा करते चलेंगे, तब तक के लिए, thank you.